उधारण दो सिद कीजिये की वर्गमूल एक धन साइन थीटा बटा एक रिन साइन थीटा बराबर एक धन साइन थीटा बटा कॉस थीटा यह हमें सिद करना है हल हल में हम सबसे पहले बाया पक्ष लेंगे बाया पक्ष बाया पक्ष में हमारे पास है वर्गमूल एक धन साइन थीटा बटा एक क्रिन साइन थीटा बाया पक्ष बराबर वर्गमूल एक धन साइन थीटा बटा एक रिन साइन थीटा अब हम वर्ग मुल के अंदर में हर का परिमाई करण करेंगे इसके लिए पहले एक धन साइन थीटा बटा एक रिन साइन थीटा लेंगे और अब हम वर्ग मूल के अंदर में एक रेंड साइन थीटा जो हर है इसका परिमाई करण करेंगे तो परिमाई करण करने के लिए हमारे पास जो एक रेंड साइन थीटा है हम आश्वार हर में एक धन साइन थीटा से गुणा करेंगे एक धन sine theta बटा एक धन sine theta बराबर वर्ग मूल एक धन sine theta गुणा एक धन sine theta को हम लिख सकते हैं एक धन sine theta को श्टक के अंदर की घात दो कोश्टक के बाहर बटा हर में सरसमी का हम लगाएंगे एक रिण साइन थीटा एक धन साइन थीटा को हम लेंगे ए रिण बी ए धन बी जिसका मान होता है एक की घात दो रिण बी की घात दो तो एक का घात एक होंगा और रिण साइन थीटा की घात दो जो है, sin theta का वर्ग जो है, sin की घाथ 2 theta होंगा, या वर्ग मूल, हम इसे लिख सकते है, 1, 1, 1, sin की घाथ 2 theta जो होता है, वहाँ cos की घाथ 2 theta होता है, तो हम इसे लिखेंगे, एक धन, sin theta, बटा, कौस, theta, कौस की घाथ 2 theta है, तो हम इसको कोश्टक के बहार में की घाथ, दोनों के लिए, आंच और हर के लिए हम की घाथ 2 लिख लेंगे, और इसके बाद वर्ग मूल और घाथ जो है 2, वो हट जाएंगा, और हमें प्राप्त होंगा, एक धन, sin theta, बटा, कौस, theta, जो की हमारा, एक धन, sin theta, बटा, कौस, theta, जो है दायापक्ष है, तो हम लिखेंगे यहाँ पे, दायापक्ष, इस तरह से हमने दिये गए, उधारण को हल किया, कि वर्ग मूल एक धन, sin theta, बटा, एक रेन, sin theta, बराबर, एक धन, sin theta, बटा, कौस, theta, तो यह इस उधारण का हल होगा,